तीन घंटे का टोचर या फिर तीन घंटे का ठेलर कुछ समझ नहीं आया मुवी की सुरुवात हुई अच्छा लगा फिर जब आगे के कुछ बीच से 25 मिनट देखें तो गूरु कसम से ऐसा लगा ना ऐसा लगा भाई इतनी फुद्दू मुवी कौन बनाता है संकर सर आप मेरे लिए परसनली मेरे लिए इंडिया के वन अप दा बेस्ट टरेक्रों में से एक आते हैं और मैंने आपकी सब तो नहीं पर मैक्सिमम मुवी ज़रूर देखी हैं आपका स्टोरी पोडरे करने का तरीका आपका विजन आपकी स्टेमोमेड़ग्राफी आपका कैमरा वर्क इसलिए मैंने इस मुवी को दो बार देखा और समझने की कोशिस की कि मूवी आखिर कहना क्या चाहती है ये मूवी हमें दिखाना क्या चाहती है और इसे दो बार देखने के बाद मुझे जो समझ में आया वो ये है कि मेंकर्स इसे one man army मनाना चाहते थे लेकिन मुवी अपने आउट डेटेड़ स्टोरी और स्टर्प्राइजिंग स्क्रीन पेले के साथ तास्क वोजोकर बन जाती है जो काम तो किसी नहीं आता लेकिन टाइम आने पर हारी हुई बाजी चिताने का दम रखता है मतलब मुवी का क्लाइमेक्स जो इस मुवी को ना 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 करके कम से कम एक बार देखने के लिए फोस तो जरूर करता है क्योंकि इस मुवी में जो बिल्दप दिया गया है इसकी स्टोरी को लेकर उसका असली पोटिंसियल हमें देखने को मिलेगा इसके अगले पार्ड में या हमें उसका इंतजार है तो हमें अच्छा माल दीजिए विल बस इतना ही इंडियन फ्रेंचाइजी में अभी हमें क्या कर देखनों के मिलता है क्या एक ट्रू मास्टर पीस का सीक्विल बनके वर्थित निकलती है या फिर ये विर्थ निकल जाती है बसे तुम लोग बता कि त तुम इसके बारे में क्या सुसते हो वस ये तिनों बाते एक हैं फिर भी बताओ कि तुम क्या सुसते हो उसके बारे में कमेंट में बताओ और इंतजार करो अगली वीडियो का